Hello guys, welcome back to my channel, welcome to my gallery A to Z. तो आज गाइस मैं बताने वाला हूँ कि mount Harriet जो नेशनल पार्क है उसका जो कि Bamboofalat में है वो आपको जाना है तो आप कैसे जा सकते हैं और जाने के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट है और क्या-क्या प्रोसेस फॉलो करना पड़ता है और कितना अमाउंट आपका एक्सपेंस हो सकता है और कितना किलोमीटर डिस्टेंस आपको ट्रैवल करना पड़ेगा और कैसे कैसे करने पड़ेगा और कहाँ से आपको बोट पकड़ना पड़ेगा, टिकट काउंटर कहाँ है, टिकट का प्राइस कितना है और ये सारी चीज़ें और डिटेल्स में बताऊंगा। और इसमें इस वीडियो में आपको जो हम लोगों का 20 रुपीज़ पुराना नोट है उसका जो आ, पीछे का साइड में जो फ़ोटोज़ है आप देख सकते हैं स्क्रीन में, ये फ़ोटो का जो view point है वहाँ पे भी अवेलेबल है। और इस वीडियो में ये भी रहेगा कि Andaman में बहुत सारे जो बर्ड्स है जो कि Andaman में ही मिलता है देखने के लिए, इस जगह में जाने से आपको देखने के लिए मिलेगा। और ये जो जगह है मोस्टली लोग बहुत कम ही जा रहे हैं टूरिस्ट, तो मेरे ख्याल से आ, मैं इसलिए इस वीडियो को बना रहा हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से लोगों को जानकारी मिले इस जगह के बारे में। और इतना अच्छा जगह और इतना अच्छा एक नेचुरल ब्यूटी जो है हम बहुत सारे गेस्ट मिस करते हैं, तो ये चीज़ देखने के बाद मेरे ख्याल से बहुत सारे गेस्ट जाने का कोशिश करेगा और इस जगह को थोड़ा और अच्छा टूरिस्ट स्पॉट हो सकता है और जा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें डिटेल्स में वीडियो में रहेगा, साथ साथ में मैं दिखाते रहूँगा ऑन स्पॉट आप क्या क्या देख सकते हैं वहाँ पे। तो देर ना करके मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ। और चैनल में आप नया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और फेसबुक पेज से देख रहे तो फॉलो ज़रूर करिए। तो चलो चलते हैं मेन वीडियो में। सो गाइस आपको जैसे कि दिख रहा है ये है होटल कलकत्ता। और हम लोग मॉर्निंग में जब निकला था तो ब्रेकफास्ट पहले यहाँ पे कर लिया और करने के बाद ये जो गांधी स्टैचू के सीधा अपोजिट साइड में रोड जा रहा है इसको पकड़ के हम लोग जा रहे हैं अभी Chatham jetty, क्योंकि आपको mount Harriet और Bamboofalat जाना है तो शॉर्टकट में जो पॉइंट आता है वो है Chatham jetty. Chatham jetty से आपको जब जाएंगे तो ये देखिए इतना अच्छा व्यू आपको सी व्यू देखने के लिए मिलेगा। तो आप इस जगह को ज़रूर जाइए और जाने के टाइम ये सी व्यू एंजॉय कर सकते हैं आप, जैसे कि दिख रहा है। और ये Chatham jetty से आपको यहाँ पे जाके काउंटर से टिकट लेना पड़ेगा और उसके बाद ही आप वहाँ से टिकट कलेक्ट करना है और टिकट कलेक्ट करने के बाद आपको शिफ्ट में चढ़ना है और उसके बाद ही Bamboofalat जाना पड़ेगा। तो ये है Chatham, जो Port Blair और Chatham दोनों आइलैंड को जोड़ते हैं ये छोटा सा ब्रिज है। तो ये ब्रिज आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे फिशिंग वगैरह भी होता है। और इस अपोजिट साइड में Chatham सौ मिल है जो कि एक टाइम में Andaman एशिया का बहुत बड़ा सौ मिल था। तो इस जगह में भी एक टूरिस्ट स्पॉट है, तो चाहे तो आप इस जगह को विजिट कर सकते हैं। और ये jetty जो दिख रहा है ये आपको मैरिन जो मैरिन हिल का उस तरफ जो jetty है वो jetty का व्यू था। और ये अभी Chatham jetty में हम लोग आ चुका है और यहाँ पे देख सकते हैं बाइक वगैरह पार्क करके रखा है। और ये टिकट काउंटर है, हम लोग मैं टिकट करने गया था। तो यहाँ से आप जब भी आएंगे तो आप टिकट कलेक्ट करिए और उनको टिकट का प्राइजेस रहता है पर पर्सन फोर्टीन रुपीज़ और बाइक का रहता है fifty five rupees. So almost eighty three eighty के आसपास आपको आ, दो लोग और एक बाइक आप ट्रांसपोर्ट मतलब उस jetty में jetty से टिकट कलेक्ट करके आप Bamboofalat जा सकते हैं। तो मेरा बाइक ये है और इसको हम ले जाएंगे Bamboofalat. सो मैंने बाइक को भी पहले भी यहाँ पे शिफ्ट किया था कलकत्ता से इधर, और उसका वीडियो नहीं देखा तो आप ज़रूर देखिए। और ये अभी जा रहा है Port Blair टू मतलब Chatham टू Bamboofalat. तो देख सकते हैं कि सारा बाइक और जो कार है सारा चढ़ गया। ऐसे भी यहाँ पे जितना सारे बस कार ये सारे चीज़ें भी आ, इस इस आइलैंड से दूसरा आइलैंड जाने के लिए ये फेरी का यूज़ करते हैं। तो बहुत लोग देख सकते हैं कि बहुत सारा बाइक्स और कार वगैरह भी यहाँ पे ऑलरेडी चढ़ा के रखा है। मेरा बाइक भी ये भी चढ़ चढ़ा दिया मैंने। और यहाँ से जो आपको जाने के टाइम मिलता है ऑलमोस्ट टेन टू फिफ्टीन मिनट्स आपको लगता है Bamboofalat पहुँचने के लिए। और इस टेन टू फिफ्टीन मिनट के अंदर आप बहुत स्लोली ये शिप चलता है, तो आप नेचुरल ब्यूटी जो सी व्यू है ये इंजॉय करते करते आप देख सकते हैं कि जा सकते हैं। और यहाँ से आप देखिए कि उधर से एक बोट आ रहा है, इधर से एक बोट जा रहा है। तो एवरी फिफ्टीन मिनट्स यहाँ पे बोट आना जाना करते हैं। और ये स्टार्टिंग होता है आपको अर्ली मॉर्निंग से, मीन्स सेवन ओ क्लॉक से स्टार्ट हो जाता है। रात को नौ बजे तक ये फेरी अवेलेबल रहता है और ये फिफ्टीन मिनट छोड़ छोड़ के आपको बोट मिल जाएगा। तो आप कभी भी आना जाना कर सकते हैं। मेरा हिसाब से आप मेरे को पूछेंगे तो सूटेबल टाइम है nine to four five o'clock तक ही आप रह सकते हैं, ये अच्छा रहता है। तो हम लोग jetty से उतर गया और jetty Bamboofalat ये आइलैंड है और आइलैंड के साइड में देख सकते हैं jetty के पास ही छोटा सा एक बाजार है जहाँ से आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएगा, जैसे मतलब डेली यूज टू चीज़ें और सारी चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल मिलता है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे कुछ चीज़ मिलता नहीं है, सारी चीज़ें मिलता है, अवेलेबिलिटी है। तो आप कुछ खरीदना चाहते हैं तो यहाँ पे जाके खरीद सकते हैं, खाना खा सकते हैं। और ये रोड व्यू इंजॉय करते करते आपका समुंदर के साइड साइड से राइड करके जाना पड़ेगा। जैसे कि हम लोग जा रहे हैं और साइड साइड में आपको दिख रहा है कि विलेज का छोटा मोटा घर है और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल है, देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ से सीधा आप चलते रहिए और साथ साथ में सी व्यू का एंजॉय करते रहिए। तो रास्ते में बहुत सारी जगह में आपको चर्च देखने के लिए मिलेगा, मंदिर मिलेगा, जैसे कि एक छोटा सा मंदिर है, गंगा मंदिर है। और आगे तरफ और जाएंगे तो छोटा सा विलेज की तरफ सीधा आप चढ़ जाएंगे तो आपको और भी चीज़ें मिलेगा। देख लाइक देख सकते हैं कि यहाँ पे एक बैठने के लिए छोटा सा पार्क जैसा जगह बनाया। यहाँ पे भी आप बैठ के फ़ोटो वगैरह खींच सकते हैं, सी व्यू एंजॉय कर सकते हैं। और थोड़ा सा आगे जाएंगे तो इधर आपको दिखने के लिए मिलेगा एक बड़ा सा चर्च है। तो आप क्रिश्चियन कम्युनिटी से है तो आप चर्च भी यहाँ से आप विज़िट कर सकते हैं। तो यहाँ एक चर्च है, आप देख लिया इतना बड़ा चर्च। और साइड से थोड़ा सा और आगे जाएंगे तो आपको मंदिर भी मिलेगा, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा है कि दुर्गा मंदिर है और साइड में एक राम मंदिर भी है। तो एक हनुमान जी की मूर्ति भी लगा हुआ है, आप देख सकते हैं ऐसे। इस जगह से आपको लेफ्ट टर्न लेके सीधा चढ़ना है तो आपको आ, मैं जो आ, आपको जो 20 रुपीज़ नोट का view point बोला था तो इसी रोड से आपको जाना पड़ेगा। और जाने के बाद इसको क्रॉस करने के बाद आपको mount Harriet मिलेगा, बट उससे पहले आपको 20 रुपीज़ जो नोट का view point मैंने बोला था पहले ही स्टार्टिंग में, ये है 20 रुपीज़ का view point का नज़ारा। तो यहाँ से इस फोटो को खींच के हम लोग 20 रुपीज़ नोट में डाला गया है। तो ये जगह आपको कोई बोर्ड नहीं मिलेगा देखने के लिए कि यही है, तो आपको ज़रूर जाने के टाइम थोड़ा सा आपको याद रखना पड़ेगा कि ये view point आपको रास्ते में ही मिल जाएगा। मेरे ख्याल से ये मेरा सजेशन रहेगा लोकल लोग या तो गवर्नमेंट के तरफ से एक जगह में यहाँ पे एक पॉइंट बोर्ड लगाना चाहिए। तो हम लोग वहाँ पे फ़ोटो वगैरह खींच के थोड़ा सा आगे बढ़ गया और वहाँ से साढ़े तीन किलोमीटर रास्ता जो है ना, यहाँ से mount Harriet तक आ जाता है। टोटल जो किलोमीटर डिस्टेंस मेरा jetty से ऑलमोस्ट एट किलोमीटर और एट किलोमीटर तक डिस्टेंस आपको ट्रैवल करना पड़ेगा mount Harriet का पॉइंट तक, view point तक जाने के लिए। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि छोटा सा गेट है और गेट में आपको एक पास बनाना पड़ेगा। आपको पर पर्सन जो है फिफ्टी रुपीज़ करके लेगा और गाड़ी के लिए और बाइक के लिए लेगा और 20 रुपीज़। तो मैंने ऑलरेडी डिपॉजिट कर दिया और एक आधार कार्ड जो है उसका एक कॉपी आपको शो करना पड़ेगा। तो आपको मेरे ख्याल से गाड़ी का कोई भी एक पेपर्स और गाड़ी का जो आरसी बुक होता है वो लेने से साथ में रखने से अच्छा होता है। और अगर आप रेंट पे ले रहे हैं तो उसका डॉक्यूमेंट शो कराने से हो जाएगा, प्रॉब्लम नहीं है, कुछ चेक वगैरह इतना सारा नहीं करता, बट आपको चाहे तो वो दिखा सकते हैं। और एक आईडी प्रूफ आपके साथ रहना चाहिए। और जाने के टाइम आप देख सकते हैं कि सारे साइड में जो जो Andaman का बर्ड्स है उस बर्ड्स के बारे में डिटेल्स लिखा हुआ है और यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा ये सारी चीज़ें। आपको अगर जंगल पसंद है, एडवेंचर पसंद है तो इस जगह एकदम फिट होगा आपके लिए। इस जंगल में आप जब जाएंगे तो आपको एसी से भी ज़्यादा ठंड महसूस होगा, क्योंकि यहाँ पे अच्छा बहुत ज़्यादा पेड़ है, इसलिए यहाँ पे बहुत ही ठंड महसूस होता है। और जाने के टाइम जो राइडिंग होता है वो बहुत ही अच्छा होता है। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लास्ट है पार्किंग एरिया, इस जगह से अंदर प्राइवेट व्हीकल को अलाउड नहीं करता है। तो यहाँ से हम लोगों पर बाइक जो है पार्क कर दिया और अभी यहाँ से हम लोगों को तो थोड़ा पैदल जाना पड़ेगा। हंड्रेड टू हंड्रेड मीटर का आसपास हमें पैदल चलना पड़ेगा। तो देख सकते हैं कि यहाँ से हम लोग अभी गाड़ी पार्क कर दिया, मतलब मेरा बाइक जो है पार्क कर दिया, जो कोई भी अगर रेंट पे लेके आता है तो वहाँ पे पार्क करना पड़ता है। तो यहाँ इसके बाद आपको इसके बाद आपको सारे साइड साइड से जाने के टाइम बहुत सारे बोर्ड दिखेगा, उसमें आपको जो यहाँ पे सांप वगैरह देखने के लिए मिलता है वो सारी चीज़ें का बोर्ड मिलेगा, बर्ड्स का बोर्ड्स मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। ये जंगल एरिया है तो आपको थोड़ा केयरफुली चलना पड़ेगा। आप, मेरा सजेशन रहेगा कि आप रोड के बीच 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 में ही जाइए, क्योंकि आप जंगल की तरफ अगर चले जाएंगे तो आपका आपके लिए थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि ये आसपास में बहुत सारे जगह जो है ये जंगल से घिरा हुआ है, तो यहाँ पे स्नेक्स वगैरह भी रहता है। तो आप थोड़ा केयरफुली चलिए और रोड का जो मार्क है उसकी उसको ही फॉलो करिए, अवॉइड करिए कि जंगल के अंदर ना जाए। और देख सकते हैं कि यहाँ पे जो मेन गेट है, ये गेट में हम लोग एंट्री कर रहे हैं। इसके साथ आपको सामने तरफ एक बड़ा सा पीपल का पेड़ दिख रहा है, ये बहुत पुराना पेड़ है, देख सकते हैं कि कितना बड़ा है। और साइड में लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं कि एक फॉरेस्ट गेस्ट हाउस है और इसके ऑपोजिट साइड में एक view point है। ये जो view point है आप जाएंगे तो यहाँ से आपको नॉर्थ view point बोलता है इस जगह को। तो आप थोड़ा सा यहाँ से जाएंगे सीधा और देख सकते हैं बहुत सारे जो गेस्ट यहाँ पे स्टे करता है और जो घूमने जाते हैं यहाँ पे टी वगैरह पी रहा है। तो ये फॉरेस्ट गेस्ट हाउस में भी आप स्टे कर सकते हैं। इसके लिए आपको प्रोसेस है कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से परमिशन लेना पड़ेगा, तभी आप यहाँ पे स्टे कर सकते हैं। और उसके बाद आप देख सकते हैं कि ये नॉर्थ वे view point है। तो यहाँ से नॉर्थ वे का जो आइलैंड है, जो लाइट हाउस है, यहाँ से बहुत अच्छा व्यू दिखता है। और अभी और थोड़ा सा आगे आ जाएंगे तो आपको दिखेगा बर्ड्स का एक बोर्ड्स। और इसके साइड से आप देख सकते हैं कि पीपल पेड़ के नीचे बहुत सारी जगह जो है सिटिंग एरिया बना हुआ है, तो वहाँ पे बैठ सकते हैं। यहाँ पे सामने देख सकते हैं कि यहाँ से सीधा एक रास्ता जाता है और छोटा-छोटा जो हार्ट्स टाइप का बना हुआ है और नीचे जो अम्ब्रेला टाइप का बना हुआ है उसमें बैठ सकता है। और ये छोटा सा एक निकोबारी हट्स है जो कि ड्रामो के थ्रू यहाँ पे बना के रखा है। जो निकोबारी ट्राइब है यहाँ पे ये लोग इस तरह हाउस बनाते थे, तो इसका एक ड्रेमो यहाँ पे बना के रखा है। एक छोटा सा बिल्ली है, ये हर टाइम यहीं पे सोता रहता है, तो आपको जब भी जाएंगे तो इसको देखने के लिए मिलेगा। और इसके अंदर आप जाएंगे तो देख सकते हैं कितना अच्छे से सिटिंग प्लेस भी बना हुआ है। तो इस टाइप का होता है नॉर्मली जो निकोबारीज ट्राइब टाइप का लोग होता है, इनका हार्ट्स इस तरह बनाता है। तो इसीलिए यहाँ पे यहाँ पे एक, एक छोटा सा ड्रेमो आपको बना के दिखाया। तो आप यहाँ पे फ़ोटोज़ वगैरह खींच सकते हैं, देख सकते हैं कितना अच्छा है और बहुत अच्छा लगता है ये सारी चीज़ें देखने के लिए, एक डिफरेंट टाइप का है। तो आप थोड़ा सा उस हट से थोड़ा सा आगे निकलेंगे तो यहाँ पे और एक view point मिलता है, देख सकते हैं कि। और ये नीचे साइड में जो राइट साइड में छोटा छोटा हाउस दिख रहा था वो है एकोमोडेशन जो कि स्टाफ वगैरह रहता है। और ये इमराल्ड view point है। तो यहाँ से आप सीढ़ी में चढ़ जाएंगे तो ऊपर में अगर आप जाएंगे यहाँ से भी बहुत अच्छा व्यू दिखता है कि यहाँ से बहुत सारे जगह का व्यू दिखता है। एक ही जगह से आपको दो चार आइलैंड का व्यू आपको मैं दिखाऊंगा अभी। देख सकता है कि यहाँ से, और थोड़ा क्लाउडी है तो थोड़ा सा धुंधला दिखेगा, बट आप देखने की कोशिश करेंगे तो बहुत अच्छे से दिखेगा, क्योंकि कैमरा में इतना अच्छा नहीं दिखता है, क्योंकि उतना अच्छे से कैप्चर नहीं कर पाता, बट नज़र में आपको अच्छे से दिखेगा। जैसे कि ये वाला व्यू देख सकते हैं, नेताजी सुभाष चंद्र बोस आइलैंड का व्यू। नेक्स्ट आपको दिखाएंगे नॉर्थ वे का व्यू, तो जो कि आपको उस view point का ऊपर में ही लगा हुआ है और एरो चिन्ह दे के रखा है कि कौन सा कौन सा जगह दिखा रहा है। ये है, ये भी एक जो आपको दिख रहा है कि यहाँ पे ये एक आइलैंड का व्यू है। ये व्यू शहीद द्वीप जो कि नील द्वीप होता है उसका व्यू है। यहाँ से जूम करेंगे तो अच्छे से नहीं दिख रहा है, बट आपको खाली नज़र में आपको अच्छे से दिख जाएगा, क्योंकि थोड़ा क्लाउडी था तब, बट नज़र में अच्छे से दिख रहा है, कैमरा में इतना अच्छा नहीं। ये है आपका जो स्वराज द्वीप है जो कि हैवलॉक है, इसका व्यू भी यहाँ से दिखता है। तो इतना सारे आइलैंड का आप एक ही जगह से आप व्यू इंजॉय कर सकते हैं। साथ साथ में आपको, आपको यहाँ पे बैठ सकते हैं, बैठ के थोड़ा टाइम पास कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं, मैं लिटरली बता रहा हूँ कि यहाँ पे आप जाएंगे तो आप बैठेंगे तो इतना अच्छा सुकून मिलेगा कि आप भूल जाएंगे दुनियादारी कि आप आ, क्या करते थे नहीं करते थे। इस दो चार घंटा बहुत अच्छे से हम लोगों को बीता और बहुत सुकून मिला यहाँ पे जाके। तो मैं सजेस्ट करूँगा आप हैवलॉक या नील जो भी आप घूम रहे घूमिए, बट थोड़ा सा टाइम निकाल के आप इस जगह को ज़रूर विजिट करिए। ये देख सकते हैं एक पेड़ <laughs> जो कि छोटा सा घास जैसा है, इनको बंगाली में लज्जापति घास बोलता है, तो हिंदी में क्या बोलता है मेरे को मालूम नहीं। तो एक्चुअली ये टच करने से छोटा हो जाता है, मतलब सूख जा, क्लोज हो जाता है। यहाँ से आपको काला पत्थर का रोड मिलेगा जो कि टू किलोमीटर आसपास पैदल चलना पड़ेगा, बट यहाँ पे लिचिट जो जोक होता है वो मिलता है, तो इसलिए अभी बारिश के टाइम है इसलिए हम लोग अवॉइड किया है, गया नहीं। ये देख सकते हैं बटरफ्लाई वगैरह भी यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पे छोटे छोटे हार्ट्स बना के रखा, जो अम्ब्रेला टाइप का हार्ट्स टाइप का बना हुआ, यहाँ पे भी फोटोज़ वगैरह खींच सकते हैं आप। और यहाँ पे आप जाएंगे तो ये view point में आप चढ़ेंगे तो यहाँ से आपको जंगल का नज़ारा बहुत अच्छे से दिखेगा, बट केयरफुली जो स्नैक्स वगैरह होता है यहाँ पे इधर उधर घूमता रहता है, मतलब आपको थोड़ा सा केयरफुल रहना पड़ेगा क्योंकि ये जंगल एरिया है। यहाँ आप चढ़ जाएंगे view point में तो यहाँ से आपको बहुत अच्छा नज़ारा देखने के लिए मिलेगा, जो पूरा नज़ारा है जो कि आप देख सकते हैं कि ये मेरा कैमरा से जितना हो सके मैं दिखा रहा हूँ आपको। आप देखिए यहाँ से आप थोड़ा देर रुकेंगे तो यहाँ से बहुत सारे बर्ड्स वगैरह आपको देखने के लिए गए, बहुत सारे टाइप का बर्ड्स। ये जो है आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पहले जो आ, अंग्रेज़ के टाइम में यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें रहता था। यहाँ पे एयरक्राफ्ट वगैरह थ्री सिक्सटी रिवॉल्वर था जो कि यहाँ पे उसको अटैक करते थे। और ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं कि चीफ्स कमिश्नर जो बिल्डिंग था ये 1942 का है। अभी भी इसका जो टूटा फूटा जो बचा हुआ है ये आपको देख देख सकते हैं मेरा कैमरा में। ये तब का बना हुआ है जब बहुत टाइम से पहले 1942 का है। तो आप देख सकते हैं कितना हालत ख़राब हो गया अभी। अभी हम लोग रिटर्न आ रहा था तो रिटर्न आने के टाइम भी शाम हो गया था, तो इसी टाइम नज़ारा और अच्छा दिख रहा था। तो ऑलमोस्ट हम लोग साढ़े तीन चार बजे तक यहाँ पे हम लोग रिटर्न आया। तो रिटर्न आने के बाद हम लोग सोच रहा था कि छोटा सा जो मार्केट है वो मार्केट को एक्सप्लोर करें। जो मार्केट है उसको एक्सप्लोर करने के लिए हम लोग थोड़ा सा जो राइट साइड का रास्ता था वो साइड से हम लोग थोड़ा आगे आ गया था। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको थोड़ा आइडिया हो जाएगा कि यहाँ पे बहुत सारे लोग यहाँ पे रहता है। ऑलमोस्ट 2011 का काउंटिंग के हिसाब से सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड समथिंग अभी इसका मतलब seven thousand five hundred to ten thousand के आसपास लोग यहाँ पे लोग रहते हैं इस आइलैंड में। तो आप देख ही सकते हैं कि यहाँ पे जो भी डेली यूज़ टू चीज़ें हैं वो यहाँ पे अवेलेबल मिल जाता है। वेजिटेबल से लेके ग्रोसरी जो भी है, शॉपिंग वगैरह करना है तो ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएगा। ये jetty की तरफ जो मेन रास्ता है वो तीनों साइड से चले जाता है। एक लेफ्ट साइड वाला रास्ता हम लोग थोड़ा पकड़ के आगे आया था। तो यहाँ पे भी देख सकते हैं कि मार्केट बहुत अच्छा खासा मार्केट है। तो आप डेली यूज़ कोई भी चीज़ें आपको मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पुलिस स्टेशन भी है, हॉस्पिटल भी है, चर्च भी है, मस्जिद भी है, मंदिर भी है, पंचायत भी है और बहुत सारी चीज़ जो भी एक चीज़ें रहना चाहिए सारी चीज़ें आपको यहाँ पे अवेलेबिलिटी मिलता है। तो हम लोग नेक्स्ट अभी यहाँ से टिकट काउंटर से टिकट करके फिर से आप लोग Chatham की तरफ आ रहा था बोर्ड में। देख सकते हैं कि आने के टाइम बहुत सारे कार वगैरह और बाइक वगैरह भी पार्क करके रखा था। आज जाने के टाइम तो थोड़ा कम था, आने के टाइम बहुत ज़्यादा था। तो आ, बहुत अच्छा लगा इस जगह को घूम के। आप भी जाइए, एंजॉय करिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। सो गाइज अभी मैं बता दूं कि टोटल एक्सपेंस आपको कितना होने वाला है। तो मैंने जब टिकट किया था आने जाने का लेके एटी थ्री रुपीज़ प्लस आने का रिटर्न आने का eighty three and one twenty rupees जो कि आपको mount Harriet पार्क में विजिट करने का एंट्री फीस, ये सारे इंक्लूडिंग है आपका टिकट, मतलब दो हम लोगों का दो लोगों का टिकट, एक बाइक का टिकट, ठीक है। तो दो लोग और एक बाइक लेके जा रहे हैं या स्कूटर लेके जा रहे हैं तो आपको eighty three, eighty three up and down and आपका वन ट्वेंटी रुपीज़ जो है कि पार्क का विजिटिंग फीस और आप एक लीटर का पेट्रोल पकड़ लीजिए एटी रुपीज़, तो आपको टोटल आ जाता है टोटल आ जाता है आपको 366। तो आप 366 का आपका अमाउंट होगा तो आप यहाँ पे विजिट कर सकते हैं। अभी आप वहाँ पे जाके कुछ खाना वगैरह खाएंगे तो उसका पैसा एक्स्ट्रा आपको एक्सपेंस होगा। तो आप अब पकड़ लीजिए दो सौ रुपया और खाना भी खा लेंगे तो 500 टू 550 के आसपास में आपको, मतलब 550 या 500 के आसपास में आपको ये ट्रैवल कंप्लीट हो जाएगा। तो इतना कम पैसे में आप इतना अच्छा जगह घूम पाएंगे। तो आप इस जगह को ज़रूर विजिट करिए और वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को। और मेरा डिस्क्रिप्शन में अदर्स वीडियो का भी लिंक देके रखा है, सोशल मीडिया का लिंक भी है, तो आप जाके वहाँ से भी फॉलो या मैसेज कर सकते हैं। आपको कुछ पूछना है और चीज़ें जानना है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके पूछिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।